Hello friend, this is Gaurav Jain, welcome to 360 degree digital platform. हमने लास्ट क्लास में जो पढ़ा था वो पढ़ा था लाप्लास का पहला, दूसरा और तीसरी क्लास, और उसमें हमने देखे थे कुछ डेरिवेशंस। ठीक है, आज हम उसके आगे डेरिवेशन करने जा रहे हैं। तो आइए हम देखते हैं कि लाप्लास की जो है वो हमारी क्लास नंबर है फोर, और फोर क्लास में जो है वो हम पढ़ने जा रहे हैं आगे के डेरिवेशन। तो एक बार हम पहले रिवीजन कर लेते हैं कि कौन-कौन सी चीज जो है वो हमने पढ़ ली है। यदि मैं आपसे बात करूं तो ये वाला डेरिवेशन, ये वाला डेरिवेशन, ये वाला डेरिवेशन, उसके पहले जो है मैं आपको एक बार फॉर्मूला रिवाइज करवा देता हूं कि zero to infinity e to the power minus S T F T D T equal to होता है लाप्लास ऑफ एफ टी। ठीक है, और एफ टी की जगह पे हम वन लेके चलते हैं, फिर e to the power A T लेके चलते हैं। हमने यहाँ पे देखा था कि Laplace of one is equal to होता है one by S, e to the power A T, यहाँ पे यदि प्लस होता है तो यहाँ पे माइनस आता है, और यहाँ पे माइनस होता है तो यहाँ पे प्लस आता है। ये चीज हमने सीख रखी है, तो ये दोनों भी हो चुकी हैं। फिर इसके बाद जो है वो हमने एच वाले देखे थे। यहाँ पे हमने देखे थे कि हाइपरबोलिक फंक्शन जो होते हैं वो होते हैं cos h A T is equal to S upon S square minus A square, और sine h A T is equal to A upon S square minus A square. ये दोनों चीजें हमने देख ली थी। आज जो हम देखने जा रहे हैं वो देखने जा रहे हैं लाप्लास ऑफ कॉस ए टी और लाप्लास ऑफ साइन ए टी। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो वैल्यू है वो होती है प्लस में, यहाँ पे माइनस में थी, यहाँ पे प्लस में होती है, और कोई डिफरेंस नहीं है। तो कॉस में आता है एस और साइन में आता है ए, ये आपको याद रखना है। अब ये डेरिवेशन कैसे करेंगे वो हम देखते हैं, और आखिरी में जो है वो लास्ट वाली जो है वो हम देख लेंगे। ठीक है, तो आइए हम देखते हैं ये वाला डेरिवेशन। हमने यहां पे देखा है कि Laplace of cos A T is equal to होता है S upon S square plus A square. ठीक है, और हमने पढ़ रखा है कि वी नो दैट, हमने देखा था वी नो दैट, हम जानते हैं, we know that Laplace of F T is equal to zero to infinity e to the power minus S T और एफ टी डी टी। ठीक है, यहां पे आप देख रहे हो कि आपको डालना है cos A T F T की जगह पे, और जब इसको सॉल्व करोगे ये बन जाएगा zero to infinity e to the power minus S T और एफ टी की जगह पे हम लिख देंगे कॉस ए टी और डी टी। और हमने जो है पिछली बार जब करा था कॉस एच ए टी का तो हमने एक फॉर्मूला लिखा था। ऐसे यहाँ पे हमारा जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है, और ये होता है zero to infinity e to the power minus S T और कॉस ए टी की जगह पे हमें ये रखना है e to the power I A T, e to the power I A T plus e to the power minus I A T.
डिवाइडेड बाय लिखना है टू और हो जाएगा dt। क्लियर? अब एक काम करते हैं, यदि हमें इसको अलग अलग करना है तो हमने यहाँ पे वन बाय टू बाहर निकाल लेना है और अंदर जो बनेगा वो बनेगा zero to infinity e to the power minus S T e to the power I A T और d t plus zero to infinity e to the power minus S T और e to the power minus I A T और डी टी। अब ये दोनों चीजें जो है हमने फॉर्मूले में देखी है, कहां पे देखी है वो हम आपको बता देते हैं। जब हमने डेरिवेशन किया था ये वाला e to the power I A T, तो अपन ने ए टी का करा था, बस यहाँ पे आई आ गया है। तो यहाँ पे प्लस होता था तो यहाँ पे माइनस होता था, और यहाँ पे माइनस होता था तो यहाँ पे प्लस होता था। जब तुम इसको सॉल्व करोगे तो हम यहाँ पे इसको बना लेते हैं, या तो अगले में ही बना लेते हैं, एक स्टेप और लिख लेते हैं यहीं पे, तो हमारा ये बन जाएगा। ठीक है, इसका पार्टीशन कर देते हैं जिससे आपको समझ में अच्छे से आ जाए। ठीक, यहां पे जब हम इसकी वैल्यू करेंगे तो ये हो जाएगा वन बाय टू। ठीक, और इसकी वैल्यू जो है वो बन जाएगी Laplace of e to the power, अब यहां पे प्लस है तो आ जाएगा minus, minus I minus I A T, minus I A T. ठीक है, ये हो जाएगा इसकी वैल्यू। तो यहां पे आप देख रहे हो यहां पे प्लस है, यहां पे प्लस है तो आ जाएगा माइनस। ठीक है, और यहां पे आ जाएगा प्लस वन बाय टू तो बाहर ही है, Laplace of e to the power I A T. Clear? अब देखो इसकी वैल्यू जो है वन बाय टू, इसकी वैल्यू हमने देखी है ये क्या बनती है, one upon S plus I A plus one upon S minus I A, ये वैल्यू बन गई। अब अपन चलते हैं अगली स्लाइड की ओर। तो अपन ने जो देखा है एक बार फिर लिख लेते हैं। यहाँ पे हमने जो देखा है वो देखा one by two, one upon, और क्या देखा था एक बार देख ले, और हमने देखा है एस प्लस आई ए, तो ये हो जाएगा S plus I A plus one upon S minus I A. ठीक है, तो आई ए आई ए बोल रहा है, जाइए नहीं बोल रहा। यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम जो आ जाएगा वो आ जाएगा एस प्लस आई ए और ये बन जाएगा एस माइनस आई ए। ठीक है, और वन बाय टू तो बाहर चल ही रहा है, इसको यहां लिखना है और इसको यहां लिखना है।
ये दोनों कट जाएंगे तो ये हो जाएगा वन बाय टू, ये हो जाएगा टू एस और ये बन जाएगा S square minus I A का स्क्वायर, ठीक है। अब जब तुम इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा वन बाय टू, ये हो जाएगा टू एस, या टू से टू काट दो तो यहाँ पे एक अपन टू जो है वो हटा देते हैं क्योंकि टू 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 गायब कर देते हैं, ठीक है। और इसके बाद जो है यहाँ पे अपन सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा one upon S square minus I का स्क्वायर और ए का स्क्वायर। अब यहाँ पे बचपन में अपन ने पढ़ रखा है कि आई बराबर होता है रूट ऑफ माइनस वन, तो आई का स्क्वायर कितना हो जाएगा, रूट ऑफ माइनस वन का स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस का वन, तो आई स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन। जब यहाँ पे वैल्यू तुम रखोगे तो ये हो जाएगा one upon S square minus और माइनस इसका ये हो जाएगा ए स्क्वायर और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा S square plus A square. तो आप देख रहे हो यहाँ पे बन जाएगा लाप्लास ऑफ कॉस ए टी की वैल्यू, कॉस ए टी की वैल्यू जो है वो बन जाएगी S upon sorry one upon, ठीक है एस है वन नहीं है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे वन का एस कर लो सब जगह, ठीक है, तो ये हो जाएगा S upon S square plus A square. तो आप देख रहे हो कि कॉस ए टी की वैल्यू जो है वो यहाँ पे आ चुकी है और यहाँ पे cos A T is equal to है S upon S square plus A square. यहां तक सबको समझ में आया, ठीक है। तो हमने क्या क्या किया एक बार फिर दिखा देता हूं मैं। सबसे पहले हमें ये दिया था और हमने इसकी वैल्यू रखी है, कॉस ए टी की वैल्यू रखी है। कॉस ए टी की वैल्यू जो होती है वो होती है हमारी ये, ठीक है। यहाँ पर रखने के बाद अलग अलग किया है, ये दोनों फॉर्मूले हमने देख रखे थे, यहाँ पे वैल्यू रखी है और इसको सॉल्व किया है। सॉल्व किया है तो हमारा जो आंसर आया है वो है Laplace of cos A T is equal to S upon S square plus A square. यहाँ तक समझ में आया? तो अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला जो हमारा है sine A T is equal to S upon S square plus A T. कायदे से ये आपको करना चाहिए, ठीक है। और यहां पे हम लिखेंगे we know that, ठीक है, तो हम यहां पे लिख रहे हैं we know that, हम जानते हैं। हम क्या जानते हैं? हम जानते हैं लाप्लास ऑफ एफ टी बराबर zero to infinity e to the power minus S T और एफ टी डी टी, ये जानते हैं हम, ठीक है। और यहाँ पे साइन की जगह पे अपन को रखना है, सॉरी एफ टी की जगह पे साइन ए टी, और sine A T is equal to होता है zero to infinity e to the power minus S T, F T की जगह पे आपको रखना है साइन ए टी और रखना है डी टी, ठीक है। इसकी वैल्यू होती है, क्या होती है, ये होती है, वैल्यू रख दो zero to infinity e to the power minus S T और साइन की वैल्यू होती है e to the power I A T minus e to the power minus I A t divided by two I. ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है जब इसको सॉल्व करोगे। ठीक है, तो ये दो फॉर्मूले लगेंगे, हमें पता है, तो भी हम इसको लिख लेते हैं। यहाँ पे हमने वन बाय टू आई बाहर निकाला, ठीक है, तो अंदर जो बन जाएगा वो बन जाएगा zero to infinity e to the power minus S t e to the power I A t. ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा d t minus zero to infinity e to the power minus I A t. ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा माइनस एस टी और e to the power minus I A T और डी टी। ठीक है, इन दोनों की वैल्यू जो है वो हमने निकाल रखी है, वो आ जाएगा वन अपॉइंट टू आई। ठीक है, तो इनमें इक्वल टू लगा लेना आप। ठीक, ये, ये जो वैल्यू है ये है लाप्लास ऑफ, प्लस है तो माइनस है, तो आ जाएगा वन अपान, ये आ जाएगा LAPLACE of e to the power I A T, और ये बन जाएगी minus LAPLACE of e to the power minus I A T. ठीक है, अब इनकी जो वैल्यूज है वो है यहाँ पे माइनस, सॉरी यहाँ पे प्लस है तो आएगा माइनस, तो माइनस वाली को पहले लिखना है, तो ऐसे याद रख लेना है अपन को। ये हो जाएगा वन अपान टू आई और ये हो जाएगा हमारा one upon S minus I A और minus one upon S plus I A. ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं कि माइनस प्लस सही लगा है कि नहीं लगा है। ठीक है, क्योंकि अपन को रटना नहीं है, हमें सॉल्व करते आना चाहिए। तो यहाँ पे प्लस है तो माइनस आएगा, माइनस है तो प्लस आएगा और बीच में माइनस है। ठीक है, तो यहाँ पे माइनस आ गया, प्लस आ गया। एलसीएम ले लो, एलसीएम लोगे तो आ जाएगा एस माइनस आई ए और ये हो जाएगा एस प्लस आई ए। यहां तक क्लियर। और जब इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा एस प्लस आई ए माइनस और ये हो जाएगा हमारा माइनस प्लस आई ए। ठीक है, अब आप देख रहे हैं कि एस से एस गया, ये हो जाएगा one upon two I A, ये हो जाएगा टू आई ए, टू से टू, टू आई ए से टू आई ए गया, माइनस आई ए का स्क्वायर। और अभी अपन ने थोड़ी देर पहले देखा है, ठीक है, क्या देखा है कि ए अपान ये हो जाएगा एस स्क्वायर माइनस आई का स्क्वायर और ए का स्क्वायर। और अपन ने अभी थोड़ी देर पहले देखा था कि आई बराबर होता है रूट ऑफ माइनस वन और I square is equal to हो जाएगा रूट ऑफ माइनस वन का स्क्वायर, तो I square is equal to minus का वन। और यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, ठीक है, तो वैल्यू हमारी बन जाएगी a upon S square minus of minus one और ए स्क्वायर, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस ठीक है, तो ये हो जाएगी लाप्लास ऑफ साइन ए टी की वैल्यू, और ये वैल्यू हो जाएगी a upon S square plus A square. ठीक है, तो आपको बहुत अच्छे से करना होगा ये, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ तक समझ में आ गया आपको, क्लियर? तो देखो हमने जो देखा, सबसे पहले हमने देखा कॉस ए टी का, फिर हमने देखा साइन ए टी का, ठीक है, और नीचे जो है वो प्लस आता है, तो आपको याद रखना है कॉस में कॉस सा, तो एस में cos S S upon A square plus A square, और साइन में A A upon S square plus A square. यहां तक क्लियर। अब लास्ट में जो हम देखने जा रहे हैं, लास्ट प्रॉपर्टी हमारी बचती है, तो फिर हम फिर लिखते हैं we know that, we know that, ठीक है, और हम क्या जानते हैं, Laplace of F T zero to infinity e to the power minus S T, ठीक है, और यहां पे हम लिखते हैं एफ टी डी टी। ये हम भले ही नहीं जानते हो, मगर अब हम जानते हैं। हमेशा याद रखो जो प्रॉपर्टी होती है और पहले चैप्टर की जो डेफिनेशन होती है वो आपको याद होना चाहिए, क्योंकि अभी मैं लाप्लास पढ़ा रहा हूं तो लाप्लास की जो डेफिनेशन उससे पूरा लाप्लास खत्म हो जाएगा, ठीक है। साथ में आपको पूरा मैथ्स आना चाहिए। ऐसे फोरियर पढ़ाऊंगा तो फोरियर की डेफिनेशन आपको आनी चाहिए, पूरे क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो अब अपन यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं जीरो टू इन्फिनिटी, तो ये हो जाएगा Laplace of T to the power N, ये हो जाएगा अपना e to the power minus S T, F T की जगह पर डाल देना कितना, T to the power N. इसको याद रखना है अच्छे से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक प्रोसेस होती है, प्रोसेस क्या होती है वो मैं आपको बताता हूं। यहां पे हम क्या करते हैं, एस टी बराबर पुट करते हैं एक्स, मानते हैं पुट, फॉर्मूला जो है प्रूव करने का एक तरीका है, ठीक है। यहां पे जब तुम इसको सॉल्व करोगे तो टी बराबर आ जाएगा एक्स अपॉन एस, और जब अपन इसको सॉल्व करेंगे तो dt बराबर आ जाएगा dx divided by s, ऐसा अपन मान सकते हैं और लिख सकते हैं। जब तुम यहाँ पे पुट करोगे तो ये वैल्यू जो है ये बन जाएगी zero to infinity e to the power minus का x, ठीक है, और t, t की वैल्यू है x अपान एस की पावर में n, और ये हो जाएगा dt। Solve कर देना तो आप देख रहे हो यहाँ पे यदि अपन ने देखा, हाँ अब यहाँ पे एक चीज अपन भूल गए, क्या भूल गए, जब अपन dx करेंगे तो dt की वैल्यू dx अपान x सही तो है, ठीक है। अब t की वैल्यू है जो अपन ने ये पुट करी और dt की वैल्यू अपन पुट करना भूल गए। dt की वैल्यू जो है वो अपन ने यहाँ पे नहीं लिखी है क्योंकि dt के फॉर्म में नहीं लाना, अपन को लाना है dx के फॉर्म में, तो ये हो जाएगा dx divided by s। Clear. अब इसको अलग अलग करेंगे तो आ जाएगा zero to infinity e to the power minus का s, x की पावर में n डिवाइडेड बाय s की पावर में n, और ये हो जाएगा dx divided by s की पावर में वन। जब तुम इसको सॉल्व करोगे तो थोड़ी सी जगह बना लेते हैं जिससे हमें समझ में अच्छे से आए बाद में, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे जो वैल्यू बन जाएगी वो बन जाएगी zero to infinity E to the power minus x और x की पावर में n, और आप देख रहे हो कि यहाँ पे ये बन के आ जाएगा s की पावर में n प्लस का वन, क्योंकि आप देख रहे हो कि यहाँ पे x की पावर में n है और यहाँ पे s की पावर में वन है, ठीक है, और ये हो जाएगा dx। इसको अपन बाहर निकाल लेते हैं। तो हमेशा याद रखें जब भी आप कोई भी डेरिवेशन करते हैं तो उसकी स्टेप जो है वो आपको पता होना चाहिए, नहीं तो आप आंसर नहीं निकाल पाओगे, ठीक है। यहां तक हमें बनाना है तो एक बार पूरी चीजें फिर समझा देता हूं मैं कि हमने क्या-क्या किया है, ठीक है, और आप भी एक बार अपनी कॉपी में नोट करते करते एक बार देखें पूरी चीजें, ठीक है। तो हमने क्या करा है, we know that Laplace of f t is equal to zero to infinity e to the power minus s t और एफ टी डी टी। यहां पे हमने क्या करा है, एफ टी की जगह पर t to the power n डाला है, क्लियर। फिर सॉल्व करने के लिए हमने क्या करा, एस टी की जगह पे पुट करा है एक्स, तो टी बराबर आ जाएगा एक्स वाई एस, एस ये नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे जब हम इंटीग्रेशन करते हैं तो यदि हम कोई चीज पुट करते हैं तो उसी के रिस्पेक्ट में करते हैं, तो हम क्या करते हैं, डी टी बराबर आ जाएगा डी एक्स बाय एस, यहाँ तक क्लियर। और जब हम यहाँ पे वैल्यू सबकी पुट करते हैं, सबसे पहले हमने ये टी की वैल्यू पुट करी, फिर हमने डी टी की वैल्यू पुट करी। जब वैल्यू पुट करोगे और इनको अलग अलग करोगे तो ऐसा बन जाएगा और यहां से एस की पावर में एन प्लस वन बाहर आ जाएगा, ठीक है। अब इसको अपन और सॉल्व करते हैं तो हमारे पास जो बन गया है वो बन गया है वन अपान एस की पावर में एन प्लस वन, ठीक है, और ब्रैकेट में बना है zero to infinity e to the power minus का एक्स, और एक बार देख लो क्या बना है, और बना है एक्स की पावर में एन डी एक्स, एक्स की पावर में एन डी एक्स। अब ये जो चीज बनी है, ठीक है, ये, ये एक फॉर्मूला होती है, कैसे होती है वो मैं आपको बताता हूं, इसको आपको याद रखना होगा। याद कैसे रखना होगा, तो हमने बचपन में पढ़ रखा है कि zero to infinity e to the power minus x, x की पावर में n minus one d t is equal to होता है, यहां पे होना चाहिए गामा एन, ये काय की वैल्यू होती है, गामा एन की, ठीक है, और गामा एन प्लस वन, ठीक है, यदि अपन को निकालना है तो एन की जगह पे एन प्लस वन पड़ा तो ये बन जाएगा गामा एन प्लस वन, और गामा एन प्लस वन की जो वैल्यू है वो हमारी आ गई zero to infinity e to the power minus s x की पावर में एन डी एक्स। देखो ये वाली वैल्यू यही वाले जैसे दिख रही है, हाँ दिख रही है, ठीक है। और एक चीज और याद रखें कि गामा एन प्लस वन की वैल्यू होती है एन फैक्टोरियल, तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा one upon s n plus one, और इसकी वैल्यू जो है वो एक स्टेप लिख देते हैं, ये आ जाएगी गामा एन प्लस वन, और गामा एन प्लस वन की वैल्यू जो होती है वो होती है एन फैक्टोरियल, ठीक है। तो जो हमें प्रूव करना था कि Laplace of f t, f t माने t to the power n is equal to होता है N factorial divided by S की पावर में एन प्लस का वन। तो जो हमें प्रूफ करना था वो हमारा प्रूफ हो चुका है, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि इस वाले डेरिवेशन में ये मान लो कि 90% चीजें आपको पता होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। जैसे अब ये वाला फॉर्मूला है, ये वाला फॉर्मूला तो अपन को कम से कम याद ही होना चाहिए, नहीं तो आप सॉल्व ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है लाप्लास के डेरिवेशन होते हैं, ठीक है। आपको यदि मेरे ये लाप्लास के वीडियोस, वीडियो क्लासेस अच्छी लग रही हो तो आप उसको लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब और ऐप के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। हम लोग ऑल इंडिया, ऑल यूनिवर्सिटी और ऑल सब्जेक्ट और ऑल ब्रांचेस में डील करते हैं, जिसके सिलेबस जो है वो हम यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग ड्रॉ करते हैं, ठीक है। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं और अपने सिलेबस को बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं और अपने COURSES को बनवा सकते हैं, ठीक है। अगली क्लास में मैं आपसे मिलता हूं। Thank you.